नमस्कार नमस्कार दोस्तों पर आप सभी का हारव दिगमदं करता हूँ दोस्तों तीसरे दिन क्या हुआ टाटा पर इस्ञास से आज क्लास में समझेंगे हम कि ऐसे वो कौन से खासला में रहे जिस से खेल बदल सकता था या बदल गया तो आए शुरूरात करेंगे सबसे पहले गोकेश और डिंग लीरेन के मैच की और ये मैच हमने अल्रेडी अनलाइज किया हुआ है डीपली तो आग ये जाकर करें हमारे चैनल पर जरूर देखें शुरूरात होई कुछ पिछली चाल में जो है रुक यहाँ पर गोकेश ने एकशुली में एफॉर का पॉन सेक्रिफाइस दिया डिंग लीरेन ने इसको एकसेप्ट किया और कुईन जाता है एट सेवन देखने में ऐसा लगता है कि ब्लैक को दिक्कत होनी चाहिए लेकिन ब्लैक को दिक्कत सिर्फ अगली एक चाल सही सटीक होती तो होती क्योंकि इस समय ये बिशप था बंग और अगर यहाँ पर इन्होंने रुक डीटू खेला अगर यहाँ पर बिशप डीथरी खेला जाता गोकेश यहाँ पर खेलते तो और दो पॉन अप रहते लेकिन इस्ट्रक्चर थोड़ा डामेज होता और एक्सचेंज अप होते यहाँ पर गोकेश दो पॉन अप रहते यहाँ पर डिंग ली रेन और यह मैच इंट्रस्टिंग हो सकता था लेकिन रुक डीटू खेलने की वज़े से धिरे-धिरे पूरी पॉजिशन निट्रलाइज हो गई और कोई भी मौका जो है वो नहीं मिला फिर गुकेश पे इस मैच को जीतने का इस मैच का अनले से समने किया हुआ है तो उसको डिटेल में जाकर करके आप देख लीजेगा पूरा गेर उसके बात बात करें आगर हम बात करते हैं दूसरे गेम की जो था प्रग्यानंदा वर्सेस वे इ इसमें क्या हुआ ये भी बहुत इंपॉर्टन था इस पोजिशन में अगर मैं कहूं तो ओपनिंग में ही एक मौका यहां पे था जब कुईन सी एट खेला गया वे इ के दवारा खेल की बार भी चाल में यहां पर नेक्स्ट जो मुव था वो नाइट डी फोर आ रहा था और यहां पर आप दीखें कि एफ फ़ई पॉन तो अल्रेडी वाइट ने अल्रेडी दिया हुआ है कि आप जब चाहिए तब मार लीजे वह आप सेक्रिफाइज जो है वो कर रहे हो क्योंकि आपके पास डबल बिशाप आने व जहां से जो है यह मैच को वो किया जा बचाए जा सके लगातार महरों की एक्षेंज होते रहे बलकि प्रग्या निंदा के पास थोड़ा सा वो कोशिश करते रहे लेकिन जो पोजीशन आई कई बार चेंज हो ही एक्षेंज हो है उसके बाद भी वो पॉन डाउन थे फिर अ पोजिल किलर बिशप एंड गेम आ गया और लास्ट की पोजिशन कुछ यूँ थी जहां पर मैच ड्राव हुआ जहां पर दोनों खिलाडियों के पास एक एक रुक एक पॉन था तो क्या बदल सकता था एक्षुली उस पोजिशन में क्या खेलना चाहे था प्रग्या सकते हो नाइट इफोर नाइट इफोर कुईन इफोर बिशप एच्थरी इसमें ज्यादा मौका था वाइट के लिए कंपनसेशन ज्यादा अच्छा था डबल बिशप कुईन भी बोर्ट पर और अटैक के चांसे ज्यादा अच्छे रहते तो यह क्रिटिकल मोमेंट आफ दे मेरे साब से प्रग्यनंदा के गेम में था बिशप एथरी ना खेलना उसके बजाए डायरेक्ट जी थरी खेलना जिसकी वज़े से गेम जो है वो तुरंत ही जो है वो एंड गेम में पहुंच गए अगली कुछ चालों में मतलब कुईन लैस मिडल गेम भी आप इसको कह बनता है और मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इस पर अलग से एक वीडियो बनाओ लेकिन सीधे आपको गेम की बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल मोमेंट पर लेके चलूँगा जो जिसने गेम को अपडाउन कर दिया पूरा का पूरा मतलब सब कुछ बदल सकता था जहां से मैं आपको पहले एक पोजिशन दिखाता हूँ यहाँ पर देखिए लॉंग कैसल किया है वाइट ने ब्लैक ने किया है शौर्ट कैसल वाइट एक अटाक करने के लिए तया है उसका नाइट जी फाइब पर है बहुत कुछ हो रहा है बोल यहाँ पर बी-सी फाइब खेला ब्ल चाल मिस हो गई थी कि बिशब सी फाइब उनके बाद उनको लगा कि यहाँ पर आप देखिए कि आपने तो एक पीस मार लिया है लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इसके बाद आता है रुक बी-एट और नेक्स्ट मूव नाइट-ई-फॉर है जो कि अनस्टोपिबल है और फिर तो रिकवर होगा और एक्षेंज अला जाएगा तो यह पोजिशन पूरी तरह से सड़नली लॉस होने लग गई आफ्टर रुक बी-एट-ई-फॉर मोस्ट प्रॉब्ली जो है यहाँ पर मिस हुआ है अगर उस पोजिशन पर जहां पर उन्होंने कुईन सीटू खेला पर ह अगर पर हमने कुईन एथरी खेल दिया होता तो अब दूस अतरो नोदिर बेक जो है यह मैच नहीं बचा पाते क्योंकि नाइट यहाँ पर एक्षुली जो चीज शैद उनसे मिस हुई हो यहाँ पर वो नाइट हटाएंगे माली जै नाइट को कहीं पर भी वो हटा लेते ह यहाँ पर माली जै कि वो नाइट को एक्षुली मैं यह जो क्वीन ही पूरा का पूरा ट्रैप हो रहा है और यह शायद मिस हुआ देखें कहीं पर भी नहीं जा पा रहा है कोई भी स्क्वाइर कुइन के लिए अवेलिबल ही नहीं है और यह कुइन ट्रैप हो रहा था तो नाइट नहीं सकता था नाइट नहीं हटता तो कुईन सी फोर पहले देनी पढ़ती आपको चेक किंग भी बन जाता आभी भी नाइट हटाने पर कूइन ट्रैप हो रहा है तो यह प्रॉबलम था अगर कुइन सी टू की जगए कुईन एथरी खेल दिया गया होता तो यह मै जिता आखरी में अब्दूसाता रोव ने तो इसके बाद आती है जू वेंजून और वन फॉरेस्ट के मैच की बारी जू वेंजून इंट्रस्टिंग चेस खेला उन्होंने उन्होंने आज एक क्रिटिकल मोमेंट जो उनके बोर्ट का काफी पॉजिटिव चेस खेला है और एक मोमेंट आया बोर्ट पर जब ये पोजिशन थी यहाँ पर आपके पास दो आप्शन थे कि आप या तो बिशप सेक्रिफाइस कर दीजे या नाइट सेक्रिफाइस कर दीजे सही चाल थी बिशब सेक्रिफाइस कर दीजे बिशब CB5, Nd5 आता उसके अगर आप बिशब को बचाने जाते हैं कहीं रखते हैं तो बिशब D8, Rd8, Nc7, Rd7, Nb5 और एक्शुली भी यह वाइट के लिए विनिंग पोजिशन है क्योंकि यह पोजिशन पूरी तरह से फसी हुई है पीसेस आपके अच्छे खेल नहीं रहे हैं और पॉंड बहुत ज़्यादा हैं यहाँ पर वाइट के पास आप देखिए तीन पॉंड एक्ट्रा हैं और कोई समस्या नहीं है तो यह बात जम सकती थी लेकिन उनने मारा Nd5 उसके बिशब Bd5 और बिशब B5 के बाद जो पुजिशन आया AB4, AB4, R6, Rd5 भी आया बट Nf8 और धीरे धीरे जो है वाइट का पुजिशन, ब्लैक का पुजिशन समभल गया यहाँ पर एक और दूसरा मौका आया उनके पास जहाँ पर वो शायद कुछ जैसे यहाँ पर जब बिशब पर अटक हुआ तो सही चाल थी बिशब E7 जाते तो अभी ब्लैक स्लाइट बेटर रहता लेकिन गेम बचता बिशब अगर गेम के इस हिससे में रहता लेकिन चूकी वो चली गई बिशब E6 तो यह जी फाइब का एक और थ्रेड क्रियेट हो गया यहाँ पर आप देख सकते हो रुक्की मुझूदगी की वज़े से और इसके बाद उनके फाइब किया बट इसके बाद लगा तार जो है बहुत क्रिटिकल था कि अगर वो बिशब B5 मारती इंस्टेड आफ Nd5 और बोल्ड पर जो है अगर वो यहाँ पर बिशब B5, CB5, Nd5 ऐसे खिलती तो बात अलग हो सकती थी तो यह था मेरे साब से जू बेंजून और वान फॉरेस्ट के मैच का क्रिटिकल मॉमेंट इसके बाद बात करेंगे डोंचेंको अलेक्जेंडर अनिशगीरी का मैच यह मैच भी बड़ा एक इंटरस्टिंग मैच था अनिशगीरी इसमें ब्लैक पीसे से खेल रहे थे और काफी उन्होंने कोशिश करी यह शायद यहाँ पे एक लमा आता है बोर्ड पर जब ऐसा लग रहे था कि बोर्ड में पोजीशन लगबग बराबर रह सकती है और इन्होंने यहाँ पे B3 किया और रुग D7 बगरे आया बड़ तो इसमें अगर हम बात करें तो यह कुईन D4 का एक मौका था जहाँ पे पोजीशन ज्यादा बेटर होती और सबसे में जो इसमें मुझे मिल हमा लगता है वो है शायद यहाँ पर हाँ यह वो मॉमेंट है मुझे गाल से सबसे क्रिटिकल मॉमेंट अलेक्जेंटर डॉन्चेंको और अनिस गिरी के मैच का यहाँ पे था वाइट का मूव और वाइट को खेलना चाहिए था यहाँ एक वेटिंग मूव उनको खेलना है और यह वेटिंग मूव इसलिए क्योंकि अभी फिलहाल सी फाइफ आ नहीं रहा है रुग डी फाइफ रुग डी फाइफ वी तो वाइट कली विनिंग हो जाती पोजिशन तो एक्चुली वह उन्होंने क्या गलती कर दी यहाँ पे उन not here यहाँ पे सी फाइफ का मूव आ गया और इसक अद आप देखिए कि आप रुग डी फाइफ नहीं मार सकते हैं क्योंकि रुग डी फाइफ आएगा आप कुइन डी फाइफ मारेंगे तो कुइन डी फाइफ आजाएगा और अगर आप डी फाइफ बारता तो आपका रु बचा हुआ था तो अगर बात करें विदिद गुजराती और निपो मिंसी के मैच की तो यहाँ पर एक लमहा आया था वैसे तो खेल शुरुआत से एक्वल एक्वली चल रहा था लेकिन एंड गेम में एक मौका था मतलब इस गेम में कुछ भी क्रिटिकल मोमेंट डोड़ना दोड़ा मुस्किल था बट यह एक मोमेंट था जहां पर ब्लैक का मूव था यहां पर और निपो मिंसी यहां पर उन्होंने किंग E8 खेला और कुइन डी फाइफ और नाइट डी फाइफ के बाद की गेम बराबर हो गया और बाद में यह ड्राव हुआ पट अगर यहां प नाइट सी टू जाएं मा लिजे तो यहां पर बिशप E7 मतलब आप कोशिश कर सकते हो कि दबाओ डालो क्योंकि किसी भी मुमिंट में पूरे टाइम पर अगर वाइट कुइन डी फाइफ मार दे खुझ से तो किंग D5 के बाद बिकॉज अफ यह एक वीकनेस है यह फेवर क अगर मैक्स और अली रेजा फिरोजा के मुकाबले की तो वैसे तो यह गेम ड्रॉडा लेकिन इसमें भी एक पोजीशन था जहां पर मैक्स थोड़ा अपने एडवांटेज को मैक्सिमाइज कर सकते थे जैसी यह पोजीशन था जहां पर उनके पास एक पीस उनको देना ही 22 मोव सो चुकी थी और यहां पर मैक्स ने कंटिन्यू किया बिशप E2 से और अपने इस पीस को दे दिया नाइट को दे दिया और बाद में मैक जो है वो ड्रॉ हुआ हुआ है लेकिन अगर वो यहां पर बिशप D2 ना खेलें और नाइट C4 खेल देते और कुछ इस तरीके से पीस को रिकवर करते हैं DC3 कुइन C3 तो एक्चुली यह पोजीशन में बिकाज अफ नाइट का प्रेजेंस जो है ना यहां पर वो ज़्यादा कारगर था और यह पॉन मिलने के चांसेस आपको ज़्यादा रहते और यहां पर दो क्योंकि पॉन स्ट्रक्चर में आप दे पसंदारी होगी और इस तरह से ही आपको हर दिन अपने जो भी लाइब मैचेस होते हैं बड़े ग्रेंड मास्टर के देखने चाहिए और क्रिटिकल मोमेंट्स को जच करने की कोशिश करनी चाहिए इससे आपके खेल में बहुत मदद हो सकती है उम्मीद करता हूं यह झाहिए झाहिए